रूस के रक्षा मन्ट्राले ने इस ड्रोन हमले की पुष्टी नहीं की है लेकिन रूस ने ये जरूर कह दिया है कि उसने 24 गंटे में यूकरेन के तिहत सर ड्रोनों को या तो मार गिराया या उन्हें टागेट हिट करने से पहले जैम कर दिया है रूस पर ड्रोन की बारिश में पुतिन की नीद उड़ा दी है क्राइमिया टू क्रेमलिन जेलिंस्की इस वक्त रूस पर कहर बन कर बरस रहे है रूस का एर डिफेंस सिस्टम आपको बता दें लगातार जो है यूकरेन के ड्रोन हमलों के सामने बेहद कमजोर दिखने लगा है जमीन आसमान और पानी में जेलिंस्की को जहां मौका मिल रहा है रूस को ड्रोन हमले से रॉंदने की कोशिश कर रहे हैं हो जेलिंस्की को कमजोर आखने की भूल करने वालों को ये तस्वीर जरूर देखनी चाहिए दिन का उजाला हो या राद का घुप अंधिरा मौसको पर मौत वाला साया मंडरा रहा है रूस के एयर डिफन्स की जेलिंस्की के ड्रोनों ने चिन्दी चिन्दी बिखेर दी है क्राइमिया में ड्रोन का कहर यो उक्रेन की मिलिटरी एजनसी का दावा है कि उसने क्राइमिया से 200 किलोमेटर धूर रूस की 126 मी कोस्टल डिफन्स ब्रिगड बेस पर जोरदार हमला किया है ये बेस क्राइमिया का पेरे वलनों है जहां रूस ने 2014 से अपना बेस बना रखा है महा युद्ध के रिहास में ये पहली बार हुआ है कि यो उक्रेन के ड्रोन रूस के कबजे वाले बेहत समवेदन शील इलाके में घुसे और तबाही भी मचाए पश्यमी मीडिया की रिपोर्ट बता रही है कि इस हमले में जान भी गई है लोग जख्वी भी होएं लेकिन रूस का रक्षामंत्राले कहता है कि हमले तो होएं एक नहीं 42 ड्रोन हमले लेकिन बेस पर होने की बात तो रूस की तरफ से नहीं कही जा रही रूस के रक्षा मंत्राले ने क्या कहा सुने क्राइमिया के उपर योक्रेन के 42 ड्रोनों से हमला किया गया इनमेंसे 9 ड्रोनों को रूस के एर डिफेंट सेस्टम ने मार किराया और 33 ड्रोनों को Electronic Warfare सेस्टम की मदद से Target हिट करने के पहले जैम कर दिया किया रूस की रक्षात्मक शक्ती भी सवालों के घेरे में है लेकिन इसकी डीटेल आगे अभी तो सारन की चीखती आवाजों वाले शहर मौसको में दहल रहे लोगों की तज़्वीरें दब बनिंग मौसको तेड़ साल में युद्ध की दशा और दशा दोनों बदल गई है यखीन नहीं होता तो एक और तज़्वीर देखिए ये उची इमारत रूस की आन बान शान की प्रतीक है और आपके जहन में इसके उपर जैलन्सकी के शोले बनते ड्रून की तज़्वीरें भी ताजा है उसी कड़ी में एक और तज़्वीर देखिए मौसको पर ड्रून और मिसाइल से यूक्रेन ने हमला किया है रूस की मेयर ने खुद बताया है कि हमलों को देखते हुए तीन एयरपोर्ट कुछ गंटों के लिए बंद करने पड़े मौसको की मेयर सरगेई सोप यानिन ने कहा कि मौसको क्षित्र के इस तरह जिले के ऊपर एयर डिफेंस सिस्टम ने एक ड्रून को मार गिराया मौसको की तीन एयरपोर्ट जिन्हें जैलन्सकी के डर ने बंद करने के लिए विवश कर दिया उन्हें मैप पर देखिए और यही क्यों बिचले हपते योगरेन के ड्रून हमलों से डरे रूस को अपना मौसको एयरपोर्ट तक बंद करना पड़ा मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार को मौसको एयरपोर्ट कई गंटों के लिए बाधित हुआ आर्मी बेस बाशिंदों से भरे शहर में, समंदर में, आस्मान में जैलेंस्की के ड्रूनों ने रूस के एयर डिफेंस सिस्टम को लहू लोहान कर दिया है जैलेंस्की के ड्रून हमलों को रोकने की पुतिन की सारी कोशिश नाकाम साबित हो रही है जैलन्सकी रूस में जिस जगह चाहें ड्रोन हमला कर रहे हैं जैलन्सकी के ड्रोनों की ताकत के सामने पुतिन के बेहग तेज हमले मत धिम लगते हैं क्योंकि पुतिन चार मारेंगे तो शोर होगा और जैलन्सकी ने एक बीमारा तो हंगामा खड़ा हो जाएगा ये लड़ाई दो खैर बराबर ताकतों के बीच है जिसका फाइदा तीसरा नैटो नाम का संगठन उठा रहा है लेकिन उसकी चर्चा यहां नहीं यहां तो जैलन्सकी के काउंटर अटैक की काट ढूनते रूस के जनरल की बार जा सुथ की पिरिखवाचेना प्याट रेक्टिवने सनर्यादव सिस्टेम जालपव अग्ना हाइमर्स इ प्रोटिवा रडियोल्चोन राकेता हार्म प्राइजवोस्तों सप्राइदा 18 अगस्त दो हजार थेज मोस्को पर ड्रून हमले की कोशिश नाकाम 18 अगस्त दो हजार थेज एक कॉमर्शियल बिल्डिंग पर ड्रून हमला 30 जुलाई दो हजार थेज एक साथ कई ड्रून हमले 24 जुलाई दो हजार थेज मोस्को की दो एमार्तों पर ड्रोन अटाक मतलब एक बार गी जुद की बदलती तस्वीर जैलन्सकी की शान नहीं बढ़ा रही बलकि पिछले महीनों में योक्रेन लगातार रूस के भीतर घुस कर हमला कर रहा है मौस्को में इसी कारण एर डिफेंस सेस्टम पंचीर इमारतों की चतों पर लगाए गए है लेकिन जैलन्सकी के ड्रोनों की जोरदार धार के बीच कुछ काम नहीं आ रहा बहुत बारीक और ठोस रन्मीती के तहट जैलन्सकी रूस को ड्रोन हमलों का शिकार बना रहे यूकरेन ने क्राइमिया के नेकट काला सागर में एक रूसी टैंकर को भी निशाना बनाया है रूसी विदेश मंत्राले की प्रवक्ता मार्या जाकरोवा ने कहा कि रूस कर्च जलड मरुमध्यक के असैन्य पोथ पर हुए यूकरेन के आतकवादी हमले की गड़ी निंदा करता है इस प्रकार से बरबर क्रत्यों को किसी भी तरह से उचित नहीं ठहराया जा सकता और इसके लिए जिम्मेदार लोगों को जवाब देना होगा इस हमले का शर्यंत रचने वाले और हमला करने वाले लोगों को निश्चित ही डंडित किया जाएगा इससे पहले योकरेन ने एक प्रमुक रूसी बंदरगाप पर हमला किया था कियों कि नौसैन ने शक्ति बढ़ाने के साथ ही काला सागर एहम युद्ध क्षित्र बनता जा रहा है रूस ने करीब तीन हफ़ते पहले योक्रेन के समुद्री मार्ग से अनाज निर्यात करने समद्धी समझोते को समाप्त करने की घूशना की थी और योक्रेन के बंदरगाहों को निशाना बनाया था जिसके बाद योक्रेन ने पलटवार किया इसी तरह योक्रेन रूस के हमलों का जवाब अपने ड्रोन के जरिये ही दे रहा है दुनिया के कई वार एक्सपोर्ट्स की यहां राय जाननी जरूरी है क्योंकि पुतिन को इन ड्रोन हमलों का काट निकालना ही होगा वरना एक तरफ योक्रेन की जमीन पर जीत और दूसरी और अपने जमीन पर लगातार हमले ये दोनों साथ साथ नहीं चल सकते लेकिन सवाल है कि हल क्या है उसके लिए रूसके एर डिफेंस के शक्ती की बहुत संक्षिप्त जानकारी आपको होनी चाहिए रूस के पास दोनिया का सबसे अत्याद होने के एर डिफेंस सेस्टम मोचूद है लेकिन जैलन्सकी का दावा है कि उन्होंने इस सिस्टम के भी चीथरे उड़ा दिये है योक्रेन की फॉज ने क्राइमिया में एंट्री एर क्राफ्ट सिस्टम को डेर करने का वीडियो भी जारी किया योक्रेन की मीडिया ने दावा किया कि जैलन्सकी किसेना ने रूस के कबजे वाले क्राइमिया में एक S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को दबा कर दिया योक्रेन के ड्रोनों का निशाना एतना सटीक था कि जोरदार विस्पोट हुआ जिसे देख कर ऐसा लगा मानो वहां कोई ज्वाला मोखी फट पड़ा हो रूस इस बात पर अपनी पीट धबधबाता आया है कि उसके S-400 को दुनिया की कोई ताकत नहीं भेज सकती रूस का दावा है कि S-400 एर डेफेंस सेस्टम जमीन से हमला करके आस्मान में लड़ाकों विमानों और मेसाईलों को गिरा सकता है लेकिन योक्रेन का दावा है कि उन्होंने अपने खदरनाग ब्रोन से उसको तबाह कर ढठा ला महयुद में रूस का सब कुछ तो नहीं तो भी बहुत कुछ दाव पर लगा है एक छोटे से सैनिक शक्ति वाले देश ने रूस की बल शाली कही जाने वाली सेना को नाकों चने चबाने पर मजबूर कर दिया है ड्रोन के तोर पर जैलन्सकी को एक ऐसा नाया भथियार मिल गया है जो कुछ हजार में आता है और बंब से दुश्मन पर हमला कर देता है खुद भी तबाह होता है और दुश्मन के इलाके को भी तबाह कर देता है जैलेंस्की के ड्रोन हमलों का सच यह है कि जब यूप्रेन ने रूस पर ड्रोन से हमले करने शुरू किये तो पश्यमी देशों को लगने लगा कि मामला अभी हाग से निकला नहीं है वरना कहा जा रहा था कि जैलंस्की का counter attack धाग के 3 बात हो गया है कहीं कोई असर नहीं हो रहा लेकिन जैसे ही जैलंस्की ने drone हमले बढ़ाए कहर मच गया अब कोई ऐसा दिन नहीं है जब पोतिन अपने टॉप के कमांडर्स के साथ मीटिंग ना कर रहे हो ऐसा कोई दिन नहीं गुजरता जब रूस का कोई ना कोई इलाका drone के हमलों से थर्रा नहीं जाता हो योग्रेन मॉस्को पर यूजे 22 एयर बॉन नाम से एक highly versatile यानि अत्यधिक बहुमोखी drone से हमले कर रहा है इस drone को स्वायत रूप से या दूर किसी कमांड सेंटर से कंट्रोल किया जा सकता है ये drone 82mm के चार मोटार मायन्स या चार RPG 7 ग्रिनट तक ले जा सकता है यूजे 22 एयर बॉन लंबी दूरी के मिशनों को सतीकता के साथ अटैक कर सकता है ये drone योक्रेन बड़े पैमाने पर अपनी फैक्टरी में तयार कर रहा है 24 गंटे योक्रेन की drone फैक्टरी में प्रोडक्शन चालो है जैलन्सकी के सामने picture clear है कि करोरों की मिसाइल को पश्रीमी देशों की क्रिपा से हासिल कर उसे रूस के खिलाफ इस्तेमाल करने से सस्ते drone ही अच्छे हैं जो मनचाहा result दे रहे हैं जैलन्सकी के UJ-22 drone की अधिक्तम दूरी 800 किलोमेटर तक उडान भरने की है मॉस्को योक्रेन की सीमा से लगभग 600 किलोमेटर है SMA drone मॉस्को पर हमला करने में सक्षम है मतलब योक्रेन से मॉस्को की भौगोलिक दूरी एक दम जैलन्सकी के drone हमले के माफिक है रूस का रक्षम अंत्राले दावा करता रहा है कि की उक्रेन के ज्यादा तर drone हमले अपने टार्गेट को हिट करने के पहले रूस के सिस्टम से हिट कर दिये जाते है कुछ को रूस का एर डिफेंस सिस्टम जैम कर देता है लेकिन सवाल है रूस की फुल प्रूफ सुरक्षा का आलम भी ये है कि मॉस्को खौप में है तो रूस के दूसरे शहरों का क्या होगा जैलन्सकी के drone से कैसे बचेगा रूस दलील ये दी जा रही है कि रूस ने काफे कुछ एर डिफेंस सिस्टम सीमा पर लगा रखे है और इन्हें वहां से हटाया गया तो योकरेन के अंदर लड़ रही रूस की सेना को परिशानी होनी शुरू हो जाएगी लिहाजा उन्हें अटा कर शहर को बचाना बुद्धिमानी नहीं हो सकती तो सभाव फेर वही कि कैसे बचे रूस